नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस की 92 में। दोस्तों, शिक्षा जगत की दो बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हुए हैं, जो आज की बड़ी खबर है। देखिए, बड़ी खबर यह है कि सबसे पहला जो खबर यह आया है कि चयनित अभ्यर्थियों यानी या शिक्षकों का जो है यानी प्रमाण पत्र को वापस करने का पत्र जारी हो चुका है। देख लीजिए, ये जो चयनित अभ्यर्थी है वर्तमान में जो 2000 ये आपका 19-20 से लेकर के अभी जो वर्तमान 21 में जो अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, आ, उनका जो है सो प्रमाण पत्र को वापस करने यानी कि जो प्रमाण पत्र जो जमा किए गए हैं, चाहे वो टीईटी के मूल प्रमाण पत्र हो, चाहे वो मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन जो भी उनका प्रमाण पत्र लिया गया होगा नियोजन इकाई के द्वारा, वो उसको वापस करने को लेकर के पत्र जारी हुआ है, लेकिन कुछ कंडीशन के साथ जारी हुआ है। चलिए उसको हम देखेंगे आगे। चलिए दूसरी खबर यह है हमारा कि शिक्षकों के अवकाश के नियम बदले। देखिए, शिक्षकों के अवकाश के नियम में कुछ बदलाव हुआ है। अगर इस तरह से अगर नहीं मानेंगे तो प्रधानाध्यापकों पर कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। अब ये देखिए, ये भी बहुत ही विशेष और बहुत ही खास खबर है, क्योंकि ये दिसंबर का महीना चल रहा है और दिसंबर महीना ये जो है आपको सीएल के लिए यानी अवकाश के लिए बहुत ही खास हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए इसको लेकर के ये जो पत्र जारी हुआ है, दोनों पत्र अभी हम आपसे साझा करेंगे और दोनों पत्र को आप देखेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और दूसरी बात ये समझ लीजिए कि एक Telegram चैनल का लिंक आपको इस ग्रुप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उससे जरूर जुड़ जाइए। उससे जुड़ने से फ़ायदा ये होगा कि जितने भी पत्र होते हैं वो पत्र सारे आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहला खबर ये देख लीजिए, पहला खबर आपके पास ये आ रहा है कि देखिए कि चयनित अभ्यर्थियों के लिए आज का खबर देखिए तीन बारह दो हज़ार इक्कीस चयनित अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र ये शिक्षा विभाग के द्वारा जो है सो बिहार सरकार के द्वारा ये जारी किया गया है, जिसमें सेवा में सभी ये देखिए निर्देशक हैं प्राथमिक शिक्षा अमरेंद्र प्रसाद सिंह, उनके द्वारा जारी किया गया सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना को ये आदेश दिया गया है। और ये कहा क्या गया है सो जरा ध्यान से देखिएगा। कहा गया ये है कि वहाँ से उपयुक्त विषय में विषय के संबंध में कहना यह है कि शिक्षक नियोजन इकाई जो नियोजन जो 2019-20 के अंतर्गत प्रथम एवं द्वितीय चक्र में उनहत्तर सौ यानी कि छः हज़ार नौ सौ तीस नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग एवं जो चयन की प्रक्रियाएं पूर्ण हो चुकी है, यानी काउंसलिंग की प्रक्रिया हो चुकी है, चयन की प्रक्रिया हो चुकी है। इस क्रम में लगभग जो 1250 नियोजन इकाई हैं, इकाइयों में काउंसलिंग एवं चयन की प्रक्रिया को जो है सो प्रक्रिया किया जाना शेष है। अब देखिए छः हज़ार नौ सौ तीस में हो चुका है, लेकिन 1250 जो है ये अभी बचा हुआ है, ये बचा हुआ है। इसका जो अंतिम ये तीसरा फेज आने वाला है जो आपको चौदह संभवतः चौदह दिसंबर से चालू हो रहा है, उसका जो है सो ये काउंसलिंग अभी शेष बचा हुआ है। तो कहता है कि ये काउंसलिंग एवं चयन की प्रक्रिया जो है सो शेष है। विभिन्न स्तर से कतिपय चयनित अभ्यर्थियों का जो है अभ्या ये अभ्यावेदन प्राप्त हो रहे हैं, जिसमें यह अंकित किया गया है कि उनका चयन राज्य के अंदर अथवा राज्य के बाहर किसी अन्य संस्था या संस्थान में हो चुका है। यानी देखिए यानी कि कुछ अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया है और आवेदन में ये कहा है स्पष्ट रूप से कि हमारा जो चयन है किसी दूसरे संस्थान में हो चुका है, ठीक है। तो उक्त उक्त संस्थान में परिवीक्षा योगदान हेतु उन्हें मूल प्रमाण पत्रों की आवश्यकता है। तो देखिए, किसी भी संस्थान में जाने से पहले कहीं भी अगर योगदान देना है, हमें ज्वाइन करना होता है, तो वहाँ पर जो है सो मूल प्रमाण पत्र को एक बार वेरिफिकेशन किया जाता है, नहीं देखा जाता है, ठीक है। तो मूल प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। विभागीय ज्ञापांक जो अधिसूचना 621 और दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस में यह प्रभाव जो प्रावधानित है कि काउंसलिंग के क्रम में चयनित अभ्यर्थियों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र जिसके आधार पर नियुक्ति का दावा किया गया है एवं शिक्षक प्रमाण पत्र जो टीईटी का मूल प्रमाण पत्र जमा कर लिया जाएगा। यानी दो चीज़ें जमा कर ली गई है, जो शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र है वो, और साथ ही साथ टीईटी का मूल प्रमाण पत्र जमा कर लिया गया है पहले से, ठीक है, जो कि आपको 621 अधिसूचना का जो आ, ये है ज्ञापांक संख्या और तीन सात दो हज़ार इक्कीस को जो है सो ये आपको इस दिनांक में ये पहले से अधिसूचित है, ठीक है। तो क्या कहा जा रहा है देखिए आगे कहता उक्त अतः अतः उक्त परिस्थितियों पर सम्यक विचारोपरांत विचारोपरांत यह निर्णय लिया गया है कि चयनित अभ्यर्थियों से प्रथम श्रेणी के दंडाधिकारी के समक्ष लिए गए शपथ पत्र के आधार पर उनकी उनके द्वारा याचित प्रमाण पत्र वापस किया जाए। शपथ पत्र में यह स्पष्ट रूप से उल्लेखनीय हो कि ये उक्त प्रमाण पत्र के आधार पर वर्तमान प्रक्रियाधीन शिक्षक नियोजन 19-20 के अंतर्गत किसी अन्य नियोजन इकाई शिक्षक नियोजन हेतु दावा प्रस्तुत नहीं करेंगे। यानी देख लीजिए, ये कंडीशन सबसे बड़ा हो जाता है कंडीशन कि यदि आप चाहते हैं कि हम दूसरे नियोजन इकाई में जा करके हम अपना नियोजन करवा लें, तो ये आपका जो है सो दावा पहले ये स्पष्ट रूप से जो प्रथम स्तर के जो प्रथम श्रेणी के दंडाधिकारी हैं उनके समक्ष उनके हस्ताक्षर से जो शपथ पत्र बनेगा उस शपथ पत्र को लेकर के आपको तब जा कर के ये आपका सर्टिफिकेट वापस किया जाएगा। यदि इस तरह से अगर आप दावा नहीं करते हैं तो आपको सर्टिफिकेट वापस नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर चाहते हैं आपकी इस नियोजन इकाई में हमारा हो जाए, दूसरे नियोजन दूसरे नियोजन इकाई में काउंसलिंग करा ले अगले फेज में जा करके, तो वो आपका कहीं न कहीं बाद में चल करके नुकसानदायक हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो ये समझ लीजिए कि ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। यदि आप चाहते हैं कि आपका सर्टिफिकेट आपके पास आ जाए और सुरक्षित रहे तो आप सर्टिफिकेट ले सकते हैं, लेकिन उसके जो जो कंडीशन है उसको पूरा करने के बाद। चलिए दूसरी खबर जो सबसे महत्वपूर्ण खबर है शिक्षकों के लिए, चलिए उसकी बात करते हैं। देखिए ये जो है ये एक बारह दो हज़ार इक्कीस का लेटर है, यानी कि दिसंबर महीना शुरू होते ही जो है सो ये लेटर निकाला गया है और जिला कार्यक्रम जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा ये लेटर निकाला गया है। वहाँ के जो मुजफ्फरपुर के जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके द्वारा ये लेटर निकाला गया है। देखिए इन्होंने क्या कहा कि अवकाश स्वीकृति के संबंध में ये सभी को कहा है, किसी एक को नहीं, ठीक है। देख लीजिए प्राचार्य, प्रधानाचार्य, प्रभारी प्रधानाचार्य जिले के सभी प्राथमिक मध्य विद्यालय और उच्च माध्यमिक या उच्च मध्य विद्यालय, ये जितने भी विद्यालय हैं उन सब के लिए ये है। अब देखिए क्या कहा गया, चूंकि देखिए दोस्तों होता क्या है कि सभी जितने भी कर्मचारी हैं, खास करके जो शिक्षक कर्मचारी हैं, वो, वो क्या करते हैं कि शुरू से अपना जो है सो सीएल किसी तरह से अपना जो है सो बचा करके रख लेते हैं, ठीक है। और अंतिम जो महीना आ जाता है, ये दिसंबर के महीने जो आ जाते हैं, दिसंबर के महीने में अधिकांश शिक्षक जो है सो अपने सीएल का उपभोग करने में, जो सोलह सीएल है उसमें लगभग लगभग सात आठ बचा करके रख लेते हैं और पूरा का पूरा उपयोग दिसंबर में करना चाहते हैं। तो उस स्थिति में क्या होता है कि अधिकांश शिक्षक जो है सो विद्यालय से गायब रह जाते हैं, अधिकांश शिक्षक विद्यालय को मतलब छोड़ करके बाहर रह जाते हैं, विद्यालय से बचते हैं कम शिक्षक। तो जब कम शिक्षक बचते हैं तो उसे विद्यालय का जो है सो सफल संचालन नहीं हो पाता है, संचालन करने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना प्रधान को करना पड़ता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये शायद जो है सो मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इन्होंने लेटर निकाला होगा। अब देखिए क्या कहता है, क्या कंडीशन लगाए गए हैं, कुछ कंडीशन के साथ जो है सो ये आपको पत्र जारी किया गया है, कितने शिक्षकों को एक दिन में अवकाश स्वीकृत करने हैं और क्या नहीं करने हैं, इसके बारे में ये जो है सो बताया गया है। तो ये कहता है कि मामला संज्ञान में आया है कि विद्यालय में पदस्थापित बहुसंख्यक शिक्षक एक ही कार्य दिवस में अवकाश पर चले जाते हैं, जिस, जिससे विद्यालय में पठन पाठन का जो है सो प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अतः आप सभी को आदेश दिया जाता है कि जिस विद्यालय में पाँच शिक्षक तक पदस्थापित है वहाँ एक कार्य दिवस में अधिकतम एक ही शिक्षक जो है सो आवश्यकता अनुसार अवकाश स्वीकृत स्वीकृत की जाए। जिस विद्यालय में पाँच से अधिक शिक्षक पदस्थापित है वहाँ एक कार्य दिवस में अधिकतम दो शिक्षकों को आवश्यकता अनुसार अवकाश स्वीकृत की जाए। विशेष परिस्थिति में प्राथमिक प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक अपने संबंधित प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी, विद्यालय अवर निरीक्षक, नगर क्षेत्र एवं माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक, जिला कार्य कार्यक्रम पदाधिकारी माध्यमिक शिक्षा से पूर्वानुमति प्राप्त करने के उपरांत ही दो से अधिक शिक्षकों को अवकाश स्वीकृत करेंगे। प्रायः ये देखा जाता है कि प्राथमिक मध्य विद्यालय इन सब में जो है सो नियंत्रित पदाधिकारी को अवकाश का आवेदन देकर बिना स्वीकृति के ही अवकाश का उपभोग करते हैं, जो उनके द्वारा की गई अनियमितता को दर्शाता है। अतः इस संदर्भ में आदेश दिया जाता है कि अवकाश के आवेदन को नियंत्रित पदाधिकारी से स्वीकृति प्राप्त स्वीकृति प्राप्त करने के उपरांत ही अवकाश पर का उपभोग किया जाए, अन्यथा की स्थिति में जो है सो अवकाश मान्य नहीं होगा। निरीक्षण के क्रम में में उपरोक्त आदेश की अवहेलना पाए जाने पर संबंधित प्रधानाध्यापक के विरुद्ध ही नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी, इसे गंभीरता से लिया जाए। ये देखिए बगल के आ, मतलब जो है सो आपके ज़िला जो है सो मुजफ्फरपुर का ये न्यूज़ है, परंतु ये कहीं ना कहीं देखिए कि सभी शिक्षकों सभी आ, मतलब जगहों के लिए सभी ज़िलों के लिए ये लागू होता है। कहिएगा कैसे लागू होता है, तो चूँकि विद्यालय में शैक्षणिक वातावरण बना रहे, शैक्षणिक गतिविधि में जो आ, मतलब किसी प्रकार का जो है सो रुकावट ना आए, परेशानियों का सामना ना करना पड़े, इन चीज़ों की जिम्मेवारी कहीं ना कहीं शिक्षकों पर होती है। और शिक्षक को चाहिए भी कि जो ये इन चीज़ों की जिम्मेवारी को यथासंभव जो है सो सही से ईमानदारी से निर्वहन करे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।